ओके, फटाफट सभी के सभी आ जाइए। कल से हम लाइव स्ट्रीमिंग का प्रोसेस स्टार्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। तो मेरे को भी इतना टेक्निकल ज्ञान नहीं है, तो मैं इंजीनियर नहीं हूँ, तो मैं यहाँ पे लाइव स्ट्रीमिंग के इंस्ट्रक्शंस देने आया हूँ जितने मुझे मिले हैं उसके हिसाब से। So I am trying my best कि इंस्ट्रक्शन आपको प्रॉपरली दे दूँ, उसके बाद ही हम लाइव स्ट्रीमिंग शुरू कर पाएंगे। आ जाइए फटाफट सब जन। एक बार मैं चैनल चेंज कर दूँ सेलफोन के ऊपर, सेलफोन पे लगा नहीं हूँ, सेलफोन पे मैं सभी इंस्ट्रक्शंस वगैरह रिकॉर्ड कर रहा हूँ। सो गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी, आ जाइए। सो गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी, आ जाइए। सो एट लास्ट मैं आपको लाइव स्ट्रीमिंग के इंस्ट्रक्शंस दे दूं, आपको क्या करना है कि आपको अगर परचेस करने हैं लेक्चर्स या आपको क्या करना है, ये सब चीज़ें मैं अभी आपको यहाँ पे बताऊंगा, ठीक है। तो मुझे पूरा ध्यान बोर्ड के ऊपर देना। पहले तो मुझे बताइए मेरा ऑडियो वीडियो क्लियर है बच्चों? फटाफट बताइए ऑडियो वीडियो क्लियर है क्या? Everybody first, good morning everyone. Okay चलो बहुत बढ़िया। तो मैं लाइव स्ट्रीमिंग के इंस्ट्रक्शंस दे दूं सबको, ठीक है। सबसे पहले तो आज पूरे के पूरे इंस्ट्रक्शन अगर मैं आपको प्रॉपरली दे दूं तो ही आप लेक्चर्स वगैरह प्रॉपरली परचेज कर पाओगे। I know एक या दो दिन का हमारा डिले हो रहा है बिकॉज ऑफ टेक्निकल डिफिकल्टी, पर मैं ये लेक्चर्स लाइव स्ट्रीम में ही लेना चाहता हूँ। तो आज नहीं हुआ तो हम कल से प्रॉपरली शुरू करेंगे। आज आपने पूरी प्रोसेस कंप्लीट कर लेनी है। 14 लेक्चर्स आपने यूट्यूब के कंप्लीट करने हैं। मेरे को बहुत सारे बच्चों के ये भी Queries आए कि हमने सर 14 लेक्चर कंप्लीट नहीं किए, थोड़ा समय दे दो। तो ऑलरेडी दो दिन का समय हमारा हो चुका है। तो आपने 14 लेक्चर यूट्यूब के कंप्लीट करने हैं। आज पूरा ये प्रोसेस आपने लाइव स्ट्रीमिंग के लिए जो जरूरी है वो आपने कंप्लीट करना है। कल से मॉर्निंग 10 बजे सभी इंस्ट्रक्शन के साथ में रेडी रहना है, फिर हम लाइव स्ट्रीमिंग करना शुरू कर देंगे, ठीक है। So everybody happy with this? 3 videos live चल रहे हैं। कौन से 3 वीडियोज लाइव चल रहे हैं? हे भगवान, लेट मी सी कौन से 3 वीडियोज लाइव चल रहे हैं we smart पे। फिलहाल मेरा ही लाइव है बेटा, और कोई तो लाइव दिख नहीं रहा मेरे को, कोई दिक्कत नहीं। चलो कौन से 3 वीडियोस लाइव चल रहे हैं जरा बताइए मुझे। जीएसटी का टाइमिंग लाइव का यही है क्या, 10 बजे का? ओके फाइन। जय सर का तो सेकंड ग्रुप का है बेटा। सो जय सर का सेकंड ग्रुप का है, तो आप उसका एडवांस अकाउंट्स का टेंशन ना लीजिए, फिलहाल आप ग्रुप 1 के अंदर रहिए, वो उनके लिए जिनका ग्रुप 1 हो चुका है, ठीक है। सो ओके, सिर्फ आज के लिए है। चलो बहुत बढ़िया। सो स्टार्ट करते हैं कॉन्सेंट्रेट करना। मैं सभी इंस्ट्रक्शन दे दूं। सबसे पहले आपने एडमिशन किस तरीके से लेनी है इसके ऊपर एक छोटा सा हम डेमो लेते हैं। ये है V smart academy dot com वाला वेबसाइट। आप जैसे एड्रेस बुक में यहाँ पे ऊपर देख सकते हो, मैंने डाला है V smart academy dot com. तुमने V smart academy dot com put करना है आपके वेबसाइट के ऊपर। आप गूगल के ऊपर भी पुट करोगे तो भी आप इसी वेबसाइट के ऊपर आ जाओगे, V smart academy dot com. यहाँ तीन फील्ड है, C A, C S, C A में। उसमें से आपने जाना है सीए इंटर वाले फील्ड में। मैंने सीए इंटर के ऊपर क्लिक कर दिया तो सीए इंटर का सभी फैकल्टीज ओपन हो गए। उसमें आपको जो भी एडमिशन लेना है, सभी टीचर हमारे बहुत भारी है, तो आपने जाना है लॉ के अंदर, ठीक है। You should go into the law वाला सेक्शन स्पेसिफिकली। इसके ऊपर एक या दो बार आपने क्लिक करने के बाद में आपका पेज ओपन होगा और पेज ओपन होने के बाद में आपको नीचे मेरे क्लासेस दिखेंगे, ठीक है। सीए इंटर रेगुलर बैच, फिर ग्रुप वन का सभी का कंबो, फिर हमारा कंबो जो सेल होता है, ग्रुप वन का कंबो बहुत ज्यादा सेल होता है, डीटी आईडीटी लॉ का भी कंबो सेल होता है, तो आप उसमें से ले सकते हो कौन सा कंबो, या सीए इंटर रेगुलर बैच भी आप ले सकते हो। अब यहाँ ग्रुप वन का कंबो ले रहे हो तो नॉर्मल सी चीज है, आपको सभी लेक्चर एक साथ मिल जाएंगे। तो मैं आपको CA Inter Law का बेसिकली कैसे ऑर्डर करना है ये बोलता हूं। अब इसके अंदर इंस्ट्रक्शंस में ध्यान देना थोड़ा सा। पहले जिनको भी Live Streaming देखना है उन्होंने पहले गूगल ड्राइव या पेन ड्राइव ऑर्डर करना है। उन्होंने पहले गूगल ड्राइव और पेन ड्राइव ऑर्डर करना है और फिर उन्होंने Live Stream का एडमिशन लेना है। जैसे आप यहां पे देख सकते हो, मेरा ग्रुप वन का पहले तो रेगुलर का यहां पे ऑर्डर है और फिर यहां पे Live Streaming फॉर लॉ का सेपरेट ऑर्डर है। तो पहले आपने ये ऑर्डर कंप्लीट करना है और फिर आपने Live Streaming के ऑर्डर के ऊपर जाना है। ये चीज को आपने याद रखना, पहले आपने ये ऑर्डर कंप्लीट करना है। You should go into this order, ठीक है। इसको पूरे तरीके से फिनिश अप कर दो। जैसे इसके अंदर पूरा डिटेल दिया है मैंने, आ, कोर्स इंट्रोडक्शन है, डेमो लेक्चर्स है, डेमो बुक्स है, फिर ये पूरे इंस्ट्रक्शंस आपने प्रॉपरली पढ़ने हैं। आपको कौन से टाइप का कोर्स परचेस करना है ये आपने प्रॉपरली पढ़ना है। जैसे सिलेक्ट टाइप ऑफ कोर्स, तो उसमें एक ही पार्ट है। फिर उसके बाद में आप देख सकते हो कि प्री बुकिंग, ऑनलाइन डाउनलोड या पेन ड्राइव, आपको ऑनलाइन डाउनलोड चाहिए, पेन ड्राइव चाहिए, ये आप यहाँ पे ले सकते हो। तो आप विथ पेन ड्राइव मैंने यहाँ पे सिलेक्ट करके रखा है। फिर नीचे course material, hard copy material आपने सिलेक्ट करना है। फिर एग्जाम और अटेम्प्ट आपका कौन सा है, तो जो भी आपका अटेम्प्ट है मैंने नवंबर 21 सिलेक्ट करके रखा है, आप मई 21 भी सिलेक्ट कर सकते हो। फिर डिस्काउंट फिलहाल 1500 का डिस्काउंट अवेलेबल है, प्लस एक्स्ट्रा 6 मंथ्स वाला वैलिडिटी यहाँ पे बेसिकली दिया गया है, वन टाइम वाला। उसके बाद में अगली शिपिंग मेथड, तो आप होम डिलीवरी चाहते हो, पिकअप फ्रॉम we smart के, अ, कौन से ऑफिस से पिकअप करना चाहते हो वो यहाँ पे अवेलेबल है, तो यहाँ पे मैं होम डिलीवरी ऑप्शन सेलेक्ट कर रहा हूँ। और अगर आपको टेस्ट सीरीज we smart का ऐड करना है तो आपने यहाँ पे टेस्ट सीरीज ऐड करना है, यस I bye या no I don't want to buy. अगर आप टेस्ट सीरीज लेते हो तो काफी अच्छी बात है, ठीक है। फिर उसके बाद में आपका आएगा ऑर्डर समरी, जो एक बार रीड कर लेना कि भैया hard copy of books November 21 attempt, आपको कितने महीने का वैलिडिटी है।
शिपिंग क्या है आप, कैसा है आपका, और साथ साथ में आपके टैक्सेस कितने लगने वाले हैं। नीचे yes I agree with the full condition, इसको आपने एक बार डिस्क्रिप्शन और कंडीशंस को रीड करके रखना है। आ, आप प्राइवेसी पॉलिसी, ऑनलाइन पॉलिसी जानते हो ये आपने देखना है, और फिर आपने करना है add to cart. Add to cart करने से ही आपको यहाँ पे दिखेगा कि आपने एक कोर्स परचेस किया है जिसके लिए आपने पेमेंट कर देना है और इसका ऑर्डर कंफर्म हो जाएगा वेबसाइट के ऊपर। क्लियर है? यहाँ अब इसके बाद मैं तो ऑर्डर प्लेस नहीं कर सकता, तो आपको क्यों करना पड़ेगा, यहाँ से पेमेंट गेटवे की तरफ जाएगा जहाँ आपने आपका पेमेंट नॉर्मली करना है और आपका ऑर्डर कंफर्म हो जाएगा। ये चीज को आपने याद रखना है। ये चीज होने के बाद जो दूसरी चीज आपने करनी है वो है आपने Live Streaming का भी आपने एडमिशन लेना है। अगर आपको Live Stream में बैठना है तो आपने Live Streaming का भी एडमिशन लेना है। फिलहाल आपने थोड़ा सा होल्ड करना कमेंट्स में, मैं आपको इंस्ट्रक्शन कर रहा हूं, सभी Queries में एंटरटेन करूंगा, जस्ट वेट। फिर सीए इंटर में आना है, वापस से लॉ में ही आना है, एक दो बार क्लिक करने के बाद ये ओपन होगा, और फिर जाना है CA Inter Law Live Streaming में। ठीक है, यहां पे जो पीछे ऑप्शन दिया था, मैं वापस जाता हूं चाहिए तो एक बार, यहां पे पीछे जो ऑप्शन दिया था CA Inter Law Live Streaming में आपको जाना है। I will open it once more. ठीक है, सो ये इंटर लॉ Live Streaming, एक बार आपने गूगल ड्राइव पेन ड्राइव वाला ऑप्शन देने के बाद में वापस Live Streaming में जाना है। Live Streaming में जाने के बाद में वापस से मई नवंबर 21 एग्जाम के लिए खुलेगा। ऊपर लिखा है CA Inter Law Live Streaming, नीचे इंस्ट्रक्शन दिए हैं। इंस्ट्रक्शन के अंदर आपने यूज करना है लाइव प्लेबैक टाइम, फिर परचेज टाइप आपने यूज करना है Live Streaming क्लासेस, उसके अंदर एक ही ऑप्शन है कोर्स बुक मटेरियल। यहां पीडीएफ मटेरियल सिलेक्ट किया गया है, पर याद रखना यहां आपको कोई पीडीएफ मटेरियल नहीं मिलने वाला। स्टेप थ्री में आप भले ही पीडीएफ मटेरियल सेलेक्ट करोगे पर आपको कोई पीडीएफ मटेरियल नहीं मिलने वाला। It is just a dummy field जो वेबसाइट के बैकग्राउंड में रन होती है, इसलिए हमको रखनी पड़ी। यहां पर आपको लिखा है कि कोई भी पीडीएफ मटेरियल आपको नहीं मिलने वाला, पीडीएफ बुक्स आपको अप्लीकेबल नहीं है। फिर उसके बाद में आपने एग्जाम सेलेक्ट करना है कौन सा, और कोई अगर एडिशनल ऑफर है तो यहाँ पे कोई एडिशनल ऑफर नहीं है तो वहां पे हमने डीसेलेक्ट कर दिया। और फिर उसके बाद में self PDF download, shipping method वगैरह, तो वहां पे भी सेल्फ पीडीएफ डाउनलोड दिया है, लेकिन यहाँ जहां पे भी पीडीएफ मटेरियल हमने मेंशन किया है आपको पीडीएफ मटेरियल वहां पे नहीं मिलने वाला। प्लीज इसके लिए क्वेरी रेज ना कीजिएगा, ये सिर्फ डमी फील्ड है। क्लियर है सब? फिर उसके बाद में टेस्ट सीरीज अगर आपको चाहिए तो आप ऐड कर सकते हो, नीचे एक बार पढ़ लेना। बुक्स के अंदर हो सकता है आपको पीडीएफ वगैरह दिखेगा, लेकिन वहां पे माइनस वाले ऑप्शन हमने देके रखे हैं तो पीडीएफ मटेरियल नहीं मिलने वाला, सिर्फ ये Live Streaming के लिए है। पीडीएफ मटेरियल हम सेल नहीं करते, सिर्फ कोविड में हमने वो प्रोवाइड किया था, अभी वो अवेलेबल नहीं है। फिर ये चीज को मैं ऐड टू कार्ट कर दूंगा। ऐड टू कार्ट करने के बाद में ये भी चीज मेरी ऐड टू कार्ट हो जाएगी। एक फील्ड मेरा शायद यहाँ पे रह गया, तो टेस्ट सीरीज के लिए मैंने सिलेक्ट कर लिया जो मेरे को चाहिए, ठीक है। और यहाँ पे मैं करूंगा ऐड टू कार्ट, ठीक है। ऐड टू कार्ट मैंने यहाँ पे करने के बाद में आप देख सकते हो, सॉरी हाँ, ऐड टू कार्ट करने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे सीए इंटर रेगुलर बैच का आपका ऑर्डर है जिसका टोटल आप देख सकते हो 8799 रुपीज है, और दूसरा आपका ऑर्डर है सिर्फ 100 रुपीज का जो है Live Streaming का ऑप्शन। इस तरीके से आपने ऑर्डर प्लेस करना है। ये पूरा समरी हो गया ऑर्डर प्लेसमेंट का। कंसेप्ट समझ में आ रहा है सबको? हाँ ना। ये दोनों ऑर्डर जब आप प्लेस करोगे तो आप Live Streaming के अंदर बैठ सकते हो। ये चीज को बड़े अच्छे से याद रखना, ठीक है। इसके ऊपर अगर कोई क्वेरी है तो मुझे प्लीज लाइव चैट में पूछ लीजिए, मैं इमीडिएटली एड्रेस करने की कोशिश करूंगा। फिर मैं आपको बताऊंगा डाउनलोड प्रोसेस क्या है और एक्टिवेट किस तरीके से करना है, ठीक है। आ जाइए, कोई क्वेरी है तो प्लीज बताइएगा फटाफट। ओके, डीटी के लिए सेटअप किया है, उसमें ऐड सब्जेक्ट करके लॉ भी एक्टिवेट कर सकते हैं। हाँ बेटा बिल्कुल कर सकते हो, उसमें ऐड सब्जेक्ट करके आपका लॉ का भी एक्टिवेशन हो जाएगा, don't worry, ठीक है। आप, अ, बुक्स आपके पास पहुंच जाएंगे बेटा, अभी अगर आपने पिछले 7 दिन में ऑर्डर दिया है तो आपको बुक्स मिल जाएंगे। सीएमए इंटर लॉ के लिए अभी प्लान नहीं है बेटा, नियरली 1-2 महीने तक रुक जाओ, फिर उसके बाद में हम शुरू कर देंगे, don't worry. Contact number मैं आपको दूंगा अभी, ये वीडियो के एंड में मैं आपको कॉन्टैक्ट नंबर दूंगा, जब मैं आपको पूरे इंस्ट्रक्शन कंप्लीट करूंगा तो मैं आपको कॉन्टैक्ट नंबर दे दूंगा, आप उनके साथ बात कर सकते हो। सारे सब्जेक्ट Live Stream एक साथ नहीं हो पाएंगे, एक एक subject at a time Live Stream होने वाला है और सबका Live Stream कंपलसरी नहीं है। मेरा Live Stream मैं शुरू कर रहा हूं, बाकी सब्जेक्ट के लिए आपको फैकल्टीज को पूछना पड़ेगा कि वो सब Live Stream कर रहे हैं क्या, ठीक है। Live स्ट्रीमिंग कैसे देख सकते हैं मैं आपको अभी बोलूंगा, जस्ट वेट फॉर it. दोनों का वैलिडिटी नॉर्मली आपका एक साथ शुरू हो जाएगा Live Streaming के लिए, तो ये वैलिडिटी 6 महीने के लिए रहेगा। जो पूछा है मयंक ने, सर गूगल ड्राइव का एक्टिवेशन कोड और Live Stream का एक साथ शुरू होगा क्या? हाँ बेटा, आप एक बार पुट कर दोगे वो 6 महीने तक Live Stream भी वैलिड रहेगा और 6 महीने तक गूगल ड्राइव भी वैलिड रहेगा, ठीक है। Live Stream का मनी आप सेंटर पे, सेंटर आपको सिर्फ ये ऑर्डर बना के दे सकता है, पर अगर आप इसको ऑनलाइन भी पे करो तो ही अच्छा है, ठीक है। Because 100 rupees का है तो आप खुद ही पे कर सकते हो, उसके लिए सेंटर पे जाने की आपको जरूरत नहीं है बेटा रितिका। हाँ ग्रुप कम्बो है तो हर सब्जेक्ट के लिए आपको 100 रुपीज का Live Stream का फीस लगेगा बेटा, क्योंकि Live Stream की 100 रुपीज में हम की जनरेट करते हैं। ये पैसा 100 रुपीज हमारे पास भी नहीं आता, ये सॉफ्टवेयर कंपनी को जाता है जिसमें हम Live Stream के आपको की जनरेट करके देते हैं। तो हर एक सब्जेक्ट के लिए आपको अलग लगेगा। आपका 6 मंथ्स फिलहाल वैलिडिटी है बेटा, और ये वैलिडिटी बाद में अगर आप चाहो तो कॉस्ट पे करके 6 मंथ से एक्सटेंड कर सकते हो मयंक, ठीक है। कॉस्ट पे करके 6 मंथ से और वैलिडिटी एक्सटेंड कर सकते हो। मैक्सिमम पहली वैलिडिटी 6 महीने तक वैलिड, दूसरी वैलिडिटी आपको एक्सटेंड करनी है तो 6 मंथ्स को कुछ मिनिमल कॉस्ट के ऊपर आपको दिया जाएगा।
ठीक है, I guess मैंने सभी सवाल का जवाब दे दिया है। अब ये समझते हैं कि इसको Live Stream कैसे करना है, ठीक है। अब आ जाइए, मैं मेरे वीस्मार्ट वाले साइट के ऊपर वापस जाता हूं, ठीक है। अब मैं मेरे Live Stream ऑप्शन को कैसे प्ले करता हूं, I am going for that, ठीक है। तो पहले मैं शॉपिंग कार्ट सब बंद कर दूं, ठीक है, और वापस से वापस से आज हम पूरे इंस्ट्रक्शन Live Stream के ही दे रहे हैं बेटा, तो नियरली इसी के अंदर पूरा समय जाएगा। आज ये पूरे कंप्लीट करने हैं बेटा दीपेश, फिर कल से आपका Live Stream शुरू हो जाएगा बैच, ठीक है। ओके, अब वापस से मैं जाना चाहूंगा होम पेज के ऊपर, ठीक है। मैं वापस से होम पेज के ऊपर आ जाऊंगा वी स्मार्ट के, hold, so I will put V smart academy dot com, ठीक है। मैं V smart academy dot com के होम पेज के ऊपर आ गया। अब मुझे Live Stream का सेटअप कैसे करना है वो मैं आपको बता रहा हूं। गूगल ड्राइव या Live Stream का सेटअप कैसे करना है। मैं जाऊंगा वापस सीए इंटर में, मैं सिर्फ मेरे सब्जेक्ट के लिए बता रहा हूं। सीए इंटर में मैं जाऊंगा लॉ में, ठीक है। लॉ में मैंने क्लिक करने के बाद जो मैंने कोर्स परचेस करना है उस कोर्स के अंदर मैं जाऊंगा, ठीक है। Live Stream के सेटअप के लिए बोल रहा हूं। कोर्स के अंदर जाने के बाद में आप जब नीचे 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 जाओगे तो यहां पे ऑनलाइन डाउनलोड के ऑप्शन का लिंक है। नीचे स्टेप टू में परचेस टाइप में वीडियो लिंक दिया है ऑनलाइन डाउनलोड का। ये लिंक जो है पार्ट नंबर टू में परचेस टाइप में, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है और एक नया पेज खुल जाएगा, ठीक है, पूरा नया पेज खुल जाएगा। देखो मैं वापस आपको बोलता हूं, मैंने वीडियो लिंक स्टेप नंबर टू में मेरा रेगुलर कोर्स आपने सिलेक्ट करना है, Live Stream नहीं, रेगुलर कोर्स आपने सेलेक्ट करना है, उसके अंदर जाना है, उसके अंदर आपको स्टेप टू में वीडियो लिंक क्लिक here दिखेगा, वीडियो लिंक क्लिक here दिखेगा, इसके ऊपर क्लिक करना है और आप यहां पे एक नए पेज के ऊपर खुल जाओगे। इसमें आप नीचे जाओगे, थोड़ा ड्रैग करोगे तो आपका पहले कोर्स और उसका डिस्क्रिप्शन, अलग-अलग चीजें यहां पे मिलेगी। ये सब आपने पढ़ के रखनी है। अगर आपको ऑनलाइन डाउनलोड है तो वहां आपको सब प्लेलिस्ट मिल जाएगी कि लेक्चर कैसे इंस्टॉल करते हैं। मैं यहां सिर्फ Live Stream का आपको बता रहा हूं। नीचे आप देख सकते हो दो टाइप के सेटअप दिए हैं, पहला है सेटअप फॉर लैपटॉप और दूसरा है सेटअप फॉर एंड्रॉइड, ठीक है। जैसे ही आप क्लिक करते हो सेटअप फॉर लैपटॉप पे, आप जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करोगे सेटअप फॉर लैपटॉप, तो ये एक 31 एमबी का फाइल है जो डाउनलोड होना शुरू होगा। और यहां पे देखो नीचे मैंने ये फाइल डाउनलोड करके रखा हुआ है, तो मैं ये फाइल में जाऊंगा, ये मैंने देखो डाउनलोड करके फाइल रखा हुआ है 31 एमबी का सेटअप फॉर लैपटॉप। पहले लैपटॉप बोलूं फिर एंड्रॉइड भी बोलूंगा, don't worry. तो मैं नीचे 31 एमबी का ये जो फाइल है ये मैंने डाउनलोड करके रखा है 31.9 एमबी का, ये डाउनलोड करके रखा है, ये यहां पे अवेलेबल है, ये आपके डाउनलोड सेक्शन में रहेगा। इसके लिए आपने क्या करना है, आपने जाना है my computer में, और my computer folder में आपने जाना है डाउनलोड्स में। लेफ्ट साइड आपको पूरे के पूरे जो थीम आएंगे उसके अंदर आपने जाना है डाउनलोड में। डाउनलोड में आपको यहां पे दिखेगा कि भैया ये एप्लीकेशन यहां पे हमने डाउनलोड करके रखा है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करते हो ठीक है, डबल क्लिक करते हो और आप ये, आ, ये करना चाहते हो, ओपन करना चाहते हो, तो आपको दिखेगा यहाँ पे एक विंडो खुल जाएगी जिसके अंदर टर्म्स दिए हैं, उनको एक्सेप्ट करना है। और फिर यहाँ पे एक ब्राउजिंग विंडो दी है कि कहाँ पे आपको इन लेक्चर्स को एक्सट्रैक्ट करना है, कहाँ पे आपको इस सेटअप को एक्सट्रैक्ट करना है। तो आप यहाँ पे ब्राउज करके डिसाइड कर सकते हो कि आपको कौन से फोल्डर में इसको एक्सट्रैक्ट करना है। आप चाहो तो इसको डेस्कटॉप के ऊपर लेके जा सकते हो और डेस्कटॉप के ऊपर आप मेक अ न्यू फोल्डर कर सकते हो जिसको आप नाम दे सकते हो Live Streaming. मैं दे रहा हूं जैसे नाम Live Streaming, ठीक है। तो मैंने क्या किया, मैंने भैया आ, उस फोल्डर को ओपन किया जो आपने डाउनलोड किया था, उसके ऊपर कंडीशंस को एक्सेप्ट किया और फिर मैं एक्सट्रैक्ट करने जा रहा हूं तो मैं सिलेक्ट कर रहा हूं कौन से फोल्डर में मेरे को इसको एक्सट्रैक्ट करना है। तो Live Streaming का मैंने यहाँ पे फोल्डर सिलेक्ट कर लिया। Live Streaming के फोल्डर के ऊपर देखो मैंने यहाँ पे लिखा है Live Streaming, मैं उसको यहाँ पे कर दूंगा ओके, और मेरे Live Streaming के फोल्डर में मैं इसको एक्सट्रैक्ट कर लूंगा। ठीक है, मैंने Live Streaming के फोल्डर में इसको एक्सट्रैक्ट कर लिया। अब ये Live Streaming के फोल्डर में एक्सट्रैक्ट हो गया। अब मैं जाता हूं मेरे डेस्कटॉप पे, देखता हूं कि क्या भाई ये Live Streaming के फोल्डर में आ चुका है। तो यहाँ पे Live Streaming का फोल्डर बन चुका है, देखिए Live Streaming का फोल्डर बन चुका है। इसको मैं क्लिक करके ओपन करूंगा तो इसमें मेरे को बहुत सारी चीजें दिखेगी कि कौन-कौन सी चीजें इस चीज के अंदर दिखे रखी है। क्लियर है कंसेप्ट सबको? हाँ है ना। और फिर मैं इसके अंदर सबसे पहले ओपन करूंगा कंटेंट ब्राउजर, ठीक है। यहां how to play video का इंस्ट्रक्शन है वो भी आप देखना, ओपन लेक्चर्स का, एनक्रिप्टेड लेक्चर्स के इंस्ट्रक्शन है वो भी आप देखना, इंपॉर्टेंट रीडमी दिया है वो भी आपने पढ़ना है। आज का पूरा दिन आपने इसी में देना है कि ये सब चीजें पढ़ के आप इंस्टॉल करो। फिर कंटेंट ब्राउजर में आपने जाना है और कंटेंट ब्राउजर के ऊपर आपने क्लिक करना है। जैसे ही कंटेंट ब्राउजर खुलेगा आपको पूछा जाएगा इसको इंस्टॉल करें या ना करें, तो आपने करना है यस। मैंने तो ऑलरेडी इंस्टॉल करके रखा है इसलिए मैं नो कर रहा हूं, पर आपने यस करना है क्योंकि आपको इंस्टॉल करना है, तो मैंने इसको कर देना है यस। यस करने के बाद में आपने उस कंटेंट ब्राउजर को ओपन करके, जो आपने कंटेंट ब्राउजर इंस्टॉल कर दिया उसको ओपन करके ऐसा फील्ड खुलेगा जिसके अंदर आपने सबसे पहले आपकी सीरियल की डालनी है, उसके बाद में आपने आपके डिटेल डालने हैं, ईमेल एड्रेस, आपका जो पासवर्ड सेट करना है वो, फिर आपका फोन नंबर, फिर आपका ओटीपी जो फोन नंबर के ऊपर आएगा आपके वो डालना है, फिर आपके एड्रेस वगैरह सब डिटेल आपने पे करना है जैसे अटेम्प्ट वगैरह एक्सेट्रा, और इसको आपने कर देना है सेव। ठीक है, इसको आपने कर देना है सेव। जैसे ही आप इसको सेव कर दोगे <clears throat> एक लाइव वीडियो प्लेयर करके आपको ऑप्शन आएगा, लाइव वीडियो प्लेयर। वो लाइव वीडियो प्लेयर के अंदर आप सब्जेक्ट देख सकते हो लॉ, और आप उसके थ्रू उसको प्ले कर सकते हो। ठीक है, इसके लिए मैंने पूरे इंस्ट्रक्शन इंस्टॉलेशन के आपको दे दिए हैं लाइव वीडियो प्लेयर। अब मैं तो यहां पे लेक्चर्स को इंस्टॉल नहीं कर सकता इसलिए मैं इसी स्टेप के ऊपर रुक गया।
क्योंकि मेरे पास ऑप्शन नहीं है। तो यहाँ पे एक लाइव वीडियो प्लेयर का देखो स्टेप्स फॉर एक्टिवेशन भी साइड में दिए हैं, तो ये स्टेप्स फॉर एक्टिवेशन भी आप अच्छे से फॉलो कर सकते हो। मेरे पास तो सीरियल की नहीं है इसलिए मैंने यहाँ तक आपको ओपन करके दिया। तो यहाँ पे आप सब चीजें डालोगे तो एक लाइव वीडियो प्लेयर का ऑप्शन आएगा आपको फोल्डर के अंदर या इसी के बाद में, उसको प्ले करके आप वहां पे सब्जेक्ट ऐड करके प्ले कर सकते हो। क्लियर है कंसेप्ट? तो ये चीज आपको क्लियर हो जाएगी। समझ में आया? अगर लैपटॉप के सेटअप में कोई दिक्कत है तो प्लीज मुझे एक बार पूछ लीजिएगा लाइव चैट में। Go for it fast. Law ये नॉर्मली हिंदी इंग्लिश में हम स्टार्ट करते हैं बेटा। जीएसटी के क्लासेस बेटा ये Live Stream वाले नहीं है, जीएसटी के क्लासेस आप बाद में भी दे सकते हो, वो रिकॉर्डेड है, ठीक है। तो उसको आपको लाइव दिया जाएगा जो बाद में आप वहां पे देख सकते हो। पर मेरी बैच Live Stream हो रही है, मैं खुद आके पढ़ा रहा हूं। अगर वेबसाइट पे लिखा है छह महीने फ्री ऑफ कॉस्ट कर सकते हो तो कोई दिक्कत नहीं। आपकी क्वेरी क्यों शो नहीं हो रही है बेटा? मेरे को क्या क्वेरी है क्षितिजा, एक बार वापस से बताइए क्वेरी। आज क्लास नहीं है बेटा अनुश्री, आज हम पूरा Live Stream का सेटअप करेंगे, कल से क्लास शुरू होगा। एक्टिवेशन की जनरेट करने में अगर दिक्कत हो रही है तो आप टेक्निकल टीम को कांटेक्ट कीजिए, वो आपको एक्टिवेशन की भेजेंगे। चलेगा, ये सब हो गया सबका। अब मैं आपको एंड्रॉइड का सेटअप बताता हूं कि आपने एंड्रॉइड का सेटअप किस तरीके से करना है, ठीक है। मैं सेम पेज के ऊपर आ रहा हूं जहां पे हमने लैपटॉप का सेटअप डिसाइड किया था, ठीक है। वो सेम पेज के ऊपर मैं आ रहा हूं जहां से हमने लैपटॉप का सेटअप डाउनलोड किया था। मैं एक बार वापस से आपको स्टार्टिंग से प्रोसेस दिखा दूं कैसी है, ठीक है। मैं सीए इंटर में गया, सीए इंटर में मैंने लॉ सब्जेक्ट खोला, लॉ सब्जेक्ट में मैं स्टेप नंबर टू के ऊपर आया और स्टेप नंबर टू में मैंने वीडियो क्लिक लिंक के ऊपर क्लिक किया, वीडियो लिंक क्लिक here के ऊपर क्लिक किया। यहां पे we smart academy open हो गया। We smart academy के अंदर मैं नीचे गया, उसके अंदर मैं देख रहा हूं ये पेज के अंदर नीचे सेटअप फॉर लैपटॉप है एंड सेटअप फॉर एंड्रॉइड है। क्लियर है? अब मैंने लैपटॉप सेटअप बताया था, अब एंड्रॉइड सेटअप बताता हूं। इसके लिए मैंने एक डाउनलोड करके रखा है छोटा सा वीडियो, ठीक है, मेरा खुद का, कि मैंने एंड्रॉइड के ऊपर सेटअप कैसे किया। हो सकता है मैक्सिमम बच्चे इसको एंड्रॉइड के ऊपर ही सेटअप कर रहे होंगे, तो मैंने मेरे एंड्रॉइड के ऊपर ही इसको सेटअप करके रखा हुआ है। मैं एक बार वो वीडियो आपके लिए प्ले कर देता हूं, देखिए तो आपको आइडिया आ जाएगा कि दर्शन सर ने किस तरीके से सेटअप किया है। मैंने मेरे फोन से वो वीडियो स्क्रीन कैप्चर करके निकाला है, तो मैं उसको एक बार प्ले कर दूं यहां पे आपके लिए। आ जाइए। अरे हे भगवान, ठीक है, मैं एक बार वीडियो प्ले कर देता हूं ये। हाँ, ये Lecture यूट्यूब पे रहेगा बेटा, आईपैड में I guess नहीं चलेगा।
आपको मेल आ जाएगा बेटा करण। ओके, सो मैं इसको प्ले कर रहा हूँ वीएलसी मीडिया प्लेयर में कि एंड्रॉयड में किस तरीके से सेटअप करते हैं। विजय सर का Live Stream शुरू हो चुका है, सो don't worry. Okay, अब मैं एक एक पॉज कर करके आपको पॉइंट्स बताऊंगा, होल्ड, ठीक है, एक एक पॉज करके। मैंने we smart का वेबसाइट खोला, ठीक है, मैं उसके अंदर गया, सबसे पहले लॉ के ऊपर, मैंने लॉ के अंदर सीए इंटर में लॉ के ऊपर क्लिक किया दो बार, ठीक है, ये वीडियो ही है पूरा। और इसके नीचे मैं नीचे गया स्ट्रेट अवे, ठीक है, मैंने इसको ड्रैग किया नीचे, मैंने लॉ रेगुलर लेक्चर्स यहाँ पे सिलेक्ट करना है, ठीक है, वापस से, तो मैंने लॉ रेगुलर लेक्चर सिलेक्ट कर लिया। वापस से मैं आया स्टेप नंबर टू में, ठीक है, स्टेप नंबर टू में परचेस टाइप में, यहाँ पे बहुत सारे इंस्ट्रक्शंस दिए हैं, उसके अंदर मैं स्टेप नंबर टू में जाऊंगा और वीडियो लिंक के ऊपर मैंने क्लिक कर दिया, तो एक नया पेज खुल गया। ये आपके फोन के ऊपर दिख रहा होगा पेज, इसको थोड़ा सा साइड में ड्रैग करना, इस पेज को आपको थोड़ा सा साइड में ड्रैग करना है राइट साइड में, तो आपको दिखेगा यहाँ पे एंड्रॉयड का डाउनलोड वाला ऑप्शन आएगा। तो मैं इसको साइड में ड्रैग करूंगा पेज को थोड़ा सा, तो मुझे एंड्रॉयड का डाउनलोड ऑप्शन मुझे यहाँ पे नजर आएगा, ठीक है। देखो मैंने ड्रैग कर लिया या मैंने जूम आउट कर लिया, जूम आउट करके यहाँ पे एंड्रॉयड का डाउनलोड ऑप्शन है, मैंने उसके ऊपर क्लिक कर दिया, ठीक है। जैसे ही मैंने उसके ऊपर क्लिक कर दिया, एक फाइल डाउनलोड होना शुरू हो गई एंड्रॉयड की, ये फाइल डाउनलोड होना शुरू हो गई। अब ये फाइल आप देख सकते हो यहां डाउनलोड हो रही है, ये फाइल आप देख सकते हो यहां पे स्ट्रेट अवे डाउनलोड हो रही है, ठीक है। जैसे ही ये फाइल डाउनलोड हो जाएगी वो विनजिप में खुलेगी, विनजिप में खुलेगी तो आपको विनजिप जैसा एप्लीकेशन पहले गूगल प्ले से डाउनलोड करना पड़ेगा। विनजिप में खुलने के बाद में मैं दोनों फोल्डर को सिलेक्ट कर रहा हूं, मैं ऑप्शंस के ऊपर क्लिक कर रहा हूं और मैं उसको अनजिप कर रहा हूं। और अनजिप मैं कर रहा हूं मेरे मोबाइल के इंटरनल स्टोरेज में, और मैं मेरे मोबाइल के इंटरनल स्टोरेज में, मैं चाहिए तो आपको थोड़ा सा और पीछे लेके जाके दिखाता हूं, ठीक है, जस्ट होल्ड। देखो ये फाइल खुली है विनजिप में, फाइल खुली है विनजिप में। विनजिप में मैंने क्या करना है, दोनों फोल्डर्स को सिलेक्ट करना है, ठीक है, और इसको मैंने अनजिप करना है ये तीन पॉइंट के ऊपर क्लिक करके, ऑप्शंस में क्लिक करके, आपके इसमें ऑप्शंस वगैरह होगा। तो मैंने जैसे ही तीन पॉइंट के ऊपर क्लिक किया, एक ऑप्शन खुल गया अनजिप वाला। मैं अनजिप के ऊपर क्लिक करूंगा, ठीक है, तो मुझे बताएगा कि भैया अनजिप कहां करना है। तो आपके पास बहुत सारे ऑप्शन है, क्लाउड में करना चाहते हो, ड्रॉप बॉक्स में, गूगल ड्राइव में, माई फाइल्स में, कहां पे। तो सिंपली सिलेक्ट करना इंटरनल स्टोरेज, क्योंकि आपको इसको इंटरनल स्टोरेज में अनजिप करना है, खुद के स्टोरेज में, मोबाइल के स्टोरेज में डालना है। जैसे ही मैं इंटरनल स्टोरेज सिलेक्ट करता हूं, उसके अंदर मुझे एक फोल्डर यहां क्रिएट करना पड़ेगा Live Streaming का, ठीक है। इंटरनल स्टोरेज में आने के बाद में मैं यहां पे प्लस, जो आपके इसमें नई न्यू फोल्डर प्लस साइन, ऐसा कुछ ना कुछ साइन आएगा आपके मोबाइल में, उसके ऊपर प्लस साइन या न्यू फोल्डर करके आपने सेलेक्ट करना, नहीं तो ऑप्शन आएगा तो ऑप्शन में से प्लस साइन सेलेक्ट करके न्यू फोल्डर क्रिएट करना। जैसे देखो मैं यहां पे क्रिएट कर रहा हूं, ठीक है, तो मैंने प्लस साइन के ऊपर क्लिक करके न्यू फोल्डर आया, न्यू फोल्डर के ऊपर मैंने क्लिक किया और मैंने उसको नाम दे दिया लाइव। अब मेरे इसमें ऑलरेडी फोल्डर एग्जिस्टिंग था इसलिए मैंने उसको कैंसिल कर दिया, पर आपने लाइव फोल्डर क्रिएट करना है ओके करके। तो मैंने लाइव फोल्डर यहाँ पे क्रिएट कर दिया, मेरा ऑलरेडी क्रिएटेड था इसलिए मैंने कैंसिल कर दिया, पर आपने यहाँ पे लाइव वर्ड डाल के उसको ओके करना है, तो आपका यहीं पे एक लाइव फोल्डर बन जाएगा। ठीक है, आपका यहीं पे एक लाइव फोल्डर बन जाएगा। ठीक है, अब उसको कैसे ओपन करना है I will show you, just wait. ठीक है, कैसे सेटअप करना है I will show you. ठीक है, मैं पूरा बाहर आ गया। मैंने मेरे सर्च बॉक्स में, एप्लीकेशन सर्च बॉक्स में डाला माई फाइल्स। ठीक है, माई फाइल्स के अंदर मैं स्ट्रेट अवे चला गया इंटरनल स्टोरेज में। इंटरनल स्टोरेज में मैं सर्च में जाऊंगा, ठीक है, इंटरनल स्टोरेज में मैं जाऊंगा सर्च में, और सर्च में मैं यहां पे सर्च करूंगा लाइव। सर्च में आपने लाइव फोल्डर बनाया, वो लाइव फोल्डर मैंने सर्च किया, मैंने लाइव फोल्डर ओपन कर दिया, ये मेरा लाइव फोल्डर ओपन हो गया। इस लाइव फोल्डर में आपको दिखेगा V smart player APK, V smart player APK. आपने इसके ऊपर डबल क्लिक करना है और ये we smart player आपने इंस्टॉल करना है। मेरा ऑलरेडी इंस्टॉल हो चुका है इसलिए मेरे को कोई दिक्कत नहीं है। जैसे ही ये प्लेयर इंस्टॉल हो जाएगा आपके एप्लीकेशंस के अंदर, मैं थोड़ा सा पीछे आता हूं आपको दिखाने के लिए, आपको दिखेगा कि आपके एप्लीकेशंस के अंदर जैसे ही प्लेयर इंस्टॉल हो जाएगा, ये मेरा एप्लीकेशन विंडो खुला, कितने एप्लीकेशन सेलफोन में, उसके अंदर आप देख सकते हो यहाँ पे we smart player का आपको एक ऑप्शन आ जाएगा, नीचे we smart player का, उस प्लेयर को आपने ओपन करना है। जैसे ही आप इस प्लेयर को ओपन करते हो तो वहां पे वो डाटा रिट्राइव करेगा we smart के साइड से कि कुछ चल रहा है या कुछ नहीं चल रहा है एक्सेट्रा, ऐसा वाला डाटा वो रिट्राइव करेगा। और ये डाटा रिट्राइव करने के बाद में एक विंडो खुल जाएगी। अब मैं तो यहाँ पे पूरे सीरियल कीज वगैरह डाल नहीं सकता, पर मैं आपको दिखा सकता हूँ कि एक विंडो यहाँ पे खुल जाएगी, ठीक है, जहां पे ऑप्शन आएगा Live Streaming. तो आपने Live Streaming ऑप्शन में क्लिक करना है, अंदर जाना है और यहाँ Live Streaming का ऑप्शन के ऊपर जाके Live Streaming का एक फोल्डर ओपन होगा। उस Live Streaming के फोल्डर में, मेरे इसमें नहीं दिख रहा है पर आपके इसमें दिखेगा, Live Streaming क्लिक करना है। जैसे ही आप Live Streaming क्लिक करोगे वहां पूरा विंडो खुलेगा, वहां आपने सीरियल के डालना है आपके Live Streaming का, वहां पे आपने आपके डिटेल्स डालने हैं, वहां पे आपके आपने पूरे इंस्ट्रक्शंस डालने हैं और फिर आपका Live Streaming का ऑप्शन वहां शुरू हो जाएगा। इसके भी एडिशन में, ठीक है, ये तो हो गया, किसी को और क्वेरी है तो यहाँ पे पूछ लो। टाइमिंग है कल 10 से 12, 10 से 12 हमारा Live Streaming का टाइमिंग चलेगा, इसलिए आपको पहले 14 लेक्चर्स देखना जरूरी है। Live Streaming वाला वीडियो उसी दिन के लिए आप इमीडिएटली उस एपीके में रहेगा, बाद में हम उसको ऑनलाइन डाउनलोड में कन्वर्ट कर देंगे, फिर वो गूगल ड्राइव में अवेलेबल हो जाएगा बेटा राहुल, ठीक है। फिर पहले PD और गूगल ड्राइव आपने करना है, फिर Live Streaming में करना है। और जो भी वीडियो मैं Live Streaming में रिकॉर्ड करूंगा वो PD गूगल ड्राइव में आपको अवेलेबल होगा, पर Live Streaming कंटिन्यू करना है, इससे आपका सीरियसनेस रहेगा। चलो GD ले लिया है तो करण आपको अभी सिर्फ Live Streaming का ऑप्शन लेना है। सर लाइव और रिकॉर्डेड प्लेयर में अलग अलग है क्या? नहीं, लाइव और रिकॉर्डेड में एक ही चीज आने वाली है, जो मैं लाइव में पढ़ाने वाला हूं वही रिकॉर्डेड में आएगा।
ओके, Live Streaming के लेक्चर ड्राइव पे इमीडिएटली नेक्स्ट डे अपलोड हो जाएंगे बेटा सेजल बाफना। Live Streaming के लिए नया सीरियल की आएगा आपको लाइव प्लेयर के लिए। तो बेटा विधि आप एक बार टेक्निकल टीम को कांटेक्ट कीजिए। मैं अभी आपको ये सब चीजें होने के बाद भी कुछ ऐसे दो तीन नंबर देके रखता हूं जो आपको हेल्प करेंगे फॉर द पर्पज ऑफ आपके सभी कोर्सेज को एक्टिवेट करने के लिए, ठीक है। मैं एक बार नंबर बुलवा लूं, जस्ट दो मिनट के लिए वेट करना, ठीक है। मैं एक बार बुला लेता हूं, मेरे को फोन करना पड़ेगा, जस्ट वेट। मैं आपको तीन नंबर प्रोवाइड करूंगा, उन टेक्निकल नंबर के ऊपर कॉल करके भी आपका इशू सॉल्व हो सकता है, ठीक है। ये वीडियो बार बार देखना सतीश सर, हाँ ओके। सो मैं आपको तीन नंबर लिख के देता हूं, जो नंबर के ऊपर आप Queries पूछ सकते हो कि किस तरीके इंस्टॉलेशन करना है। अगर आपसे नहीं हुआ तो टीम एनीडेस्क लेके आपका इंस्टॉलेशन करवा देगी, ठीक है। तो इसके लिए आपको टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है। आ जाइए, ओके। मैं सो तीन नंबर लिख के दे रहा हूं, अगर आपको कोई भी दिक्कत हुई, नॉर्मली मैंने इंस्ट्रक्शन सब दे दिए हैं, उसके लिए तीन नंबर दे रहा हूं, seven double eight double seven double eight seven five four, ठीक है। ये पहला नंबर है टेक्निकल के लिए, ठीक है। एक बार वापस seven double eight double seven double eight seven five four, this is the first number. दूसरा nine double one double two triple zero five eight, nine double one double two triple zero five eight, ये सेकंड नंबर है टेक्निकल वाला, ठीक है। सो ये दो नंबर आप फिलहाल नोट कर लीजिए। तीसरा नंबर एक और आ रहा है, वो भी मैं आपको दूंगा। हेलो, चलो, सो ये दो नंबर है बेसिकली जिनके ऊपर आप कॉल करके आपका लाइव स्ट्रीमिंग सेटअप करवा सकते हो, ठीक है। दो ही नंबर है, तीन नंबर नहीं है। सर ने मेरे को बोला टीम का नंबर देता हूँ, मैंने सुना तीन नंबर देता हूँ, पर ये दो नंबर आपके पास अवेलेबल है, इसमें से किसी को भी कॉल करके आप आपका Live Stream सेटअप कर सकते हो। फिर भी अगर आपको कोई दिक्कत रहे तो ये आपका एनीडेस्क लेके आपका Live Stream सेटअप करवा देंगे, ठीक है। Live स्ट्रीमिंग के लिए नया सीरियल क्या आएगा बेटा राहुल? आ, एक बार विधि आप कॉल करके देखिए, प्लेयर एक ही है बेटा। हाँ, नया सीरियल की आपको भेजेंगे सौ रुपए के लिए, जो आप Live Stream का एडमिशन लोगे उसके लिए आपको एक सीरियल की अलग से मिलेगा। PD वाले लेक्चर्स आप डाउनलोड करके नहीं देख सकते, आप चाहो तो गूगल ड्राइव से डाउनलोड करके देख सकते हो। हाँ, गूगल ड्राइव या फिर आपको आपको पहले Live Stream और PD में देखना पड़ेगा अगर आपका PD का एडमिशन है तो। हाँ, एक ही फाइल है तो यशिका आपने उसी को इंस्टॉल करना है, ठीक है। टोटल नंबर ऑफ लेक्चर्स हमारे 15 के आसपास हो चुके हैं और 60 लेक्चर्स है। अच्छा, बहुत सारे बच्चों का ये सवाल रहेगा सर बैच कब एंड होगा, तो we smart के ग्रुप वन का नियरली पूरा बैचेस, we smart के ग्रुप वन का नियरली पूरा बैचेस मार्च एंड में आपका खत्म हो जाएगा, ठीक है। मार्च थर्टी फर्स्ट तक खत्म हो जाएगा, सब छुट्टियां उट्टियां सब मिला के, ठीक है। मेरा भी टारगेट यह है कि मार्च थर्टी फर्स्ट तक के हम खत्म करें। वैसे तो हमको सिक्सटी डेज ही लगते हैं, तो अगर हमने कल से भी शुरू किया तो हमारा फरवरी मंथ के अंदर कम डेज होते हैं, तो मार्च 20 तक के हमारा नियरली खत्म हो जाना चाहिए पूरा का पूरा सिलेबस। फिर भी हम 10 दिन कुशन में रख के आपको बोल रहे हैं कि मार्च एंड तक के आपका पूरे के पूरे सेशंस खत्म हो जाएंगे। ये चीज को आपने अच्छे से याद रखना, ठीक है। टोटल लेक्चर्स है 75, 15 हो चुके हैं, 60 और करने हैं, ठीक है। टाइम कल सवेरे 10 बजे से बेटा क्षितिजा, ठीक है, मॉर्निंग 10 से 12 आपका Live Stream रहेगा। सो I hope so कि मैंने सभी इंस्ट्रक्शन दिए। हाँ, नवंबर 21 के लिए, मई 21 के लिए एप्लीकेबल रहेगा बेटा ये। आप बेटा कम से कम हर्षित टाइटल तो पढ़ो वीडियो का, वहीं लिखा है नवंबर 21 के लिए। सर क्या simultaneously watch live stream and Google Drive lecture? Simultaneously नहीं हो सकता। Live Stream होने के बाद next day lecture Google Drive के ऊपर अपलोड होगा, ये चीज को आपको याद रखना है, ठीक है। आ, सर PD लिए तो एक दिन में कितने लेक्चर देखने चाहिए? PD लिया है तो नॉर्मली आप वन डे में हर एक सब्जेक्ट का एक एक लेक्चर देखो, उसी में आपका दिन खत्म हो जाएगा, क्योंकि चार सब्जेक्ट है, आठ दस घंटा आप लेक्चर देखोगे दो दो घंटे के, तो वैसे ही दिन खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो एक दिन में एक ही लेक्चर यश देखना चाहिए। दोनों क्लास कौन सी कंबाइन हो रही है बेटा? Live Stream गूगल ड्राइव वाली सर एक ही एक ही क्लास है, दो कौन सी क्लास की बात कर रहे हो बेटा? ओके, पढ़ाई के लिए ऑब्वियस सी बात है, जो भी आप जितना भी पढ़ाई के लिए खर्चा करो वो इन्वेस्टमेंट है। जैसे आप बिजनेस करने के बाद कैपिटल लगाते हो, ये जो सीए एज गुड एज बिजनेस मानो, इसके अंदर आप जितना कैपिटल लगाओगे बाद में आपको उतना कमाना ही है, और इतना तो रीपे करके जाएगा ही जाएगा सीए आपको, इससे कई ज्यादा देके जाएगा। Sure, Rahul, uh, we will try to make an English lecture for South Indian students. Right now it is not in agenda, but surely we'll try to make. Okay, so I hope so मैंने आपके सभी Queries सॉल्व कर दिए हैं। ये नंबर्स आपने याद रखना है, इनके ऊपर आपने कॉल करना है, आपका Live Streaming का इशू खत्म हो जाएगा। कल 10 बजे हम Live Streaming शुरू करने वाले हैं। So let's go for it. This is all for today. Have a nice day. Darshan Khare signing out. Good day, God bless you, take care.